दोस्तो यूपी इडिस्टिक की तरफ से एक बड़ा अपडेट आ चुका है अब आप लोग बहुत ही आसानी से घर वैटे ही आधार OTP के मादधियम से अपने आए जाती निवास प्रमार पत्र को बना सकेंगे और जिस भी दिन आप लोग ओनलाइन अपलाई करेंगे उसके म आप लोगों को लाइब उस साइटिफिकेट को डाउनलोड करके भी दिखाने वाला हूँ यहां पर अगर आप लोग आए जाती निवास प्रमार पत्र के लिए ओनलाइन अपलाई करते हैं तो इसमें आपको मत्र 15 रुपए की ओनलाइन ही फेस का पेमेंट करना पड़ता ह और यह पोर्टल पहले से काफी जादा चेंज हो चुका है तो इस पीडियो में मैं आपको कम्प्लीट प्रोसेस बताने वाला हूँ कि आप किस तरह से ओनलाइन ही आए जाती निवास प्रमार पत्र के लिए अपलाई कर सकते हैं डोकुमेंट्स के बारे में बात करें तो आ आपके पास में एक पासपोर्ट साइज फोटो होना चाहिए दूसरा डॉकमेंट आपके पास में आधार कार्ड होना चाहिए और तीसरा आपके पास में एक स्वा पिर्मारित घोष्णा पत्र होना चाहिए जो कि आप लोग यहां पर देख सकते हो और इस घोष्णा पत्र क्लिक करने के बाद में यहां पर ID पासवर्ड डाल करके आपको लोगिन करना है लेकिन अगर आपके पास में ID पासवर्ड नहीं है तो आपको नभीन उपयोग करता पंजी करण वाले ओप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है अब जैसे ही क्लिक करेंगे यहां पर आप लोगों से सार्टिफिकेट अपलाई कर रहे है उसका नाम डेटो बर्त और जेंडर इसके बाद आपको यहां पर अपना कंप्लीट एडरस फिल कर देना है आपके एरिया का जो पिन कोड है वो यहां पर टाइप करेंगे जिला आपको इस लिस्ट में से सिलेक्ट कर लेना है और इस जाना है यहां पर आपको लोगिन आईडी पासवार्ड और इस कैप्चा कोड को डाल करके सब्मिट वाले ओप्शन पर एक बार किलिक कर देना है और इसके बाद आपके सामने कुछ इस तरहें से यह पोरटल आ जाएगा सबसे पहले मैं आपको यहां पर जो मैंने प्रमार सार्टिफिकेट के लिए यहां से अपलाई किया था अपलाई करने के बाद में यह हमारा सार्टिफिकेट बनके तयार हो चुका है आप जो भी सार्टिफिकेट अपलाई करेंगे उसे आप लोग डाउनलोड कैसे करेंगे तो उसके लिए आपको यहां पर एक उप्शन दे जबी की information आ जाएगी जैसे कि हमने income certificate के लिए apply किया था हम income बाले option पर click करेंगे click करने के बाद में हमारा जो आय प्रमाड पत्र है यहाँ पर आ चुका है इसे download करने के लिए हम अपने application number पर एक बार click करेंगे और जैसे ही click करेंगे आप देख सकते हो पूरा हमारा income certificate आ चुक गया है तथा digital signature से हस्ताचारित है अबेदक द्वारा स्वयंग की login ID के माद्यम से download किया गया है तो दोस्तों यहाँ पर जो आपका certificate है इस पर digital signature किये हुए रहते हैं यहाँ पर भी आप देख सकते हो सक्षम अधिकारी तहसीलदार digital हस्ताचारित और यहाँ पर आपका address दि देता हूं कि आपको इस portal के माद्यम से किस परकार से online ही आय जाती निवास के लिए apply करना है तो इस portal पर आप लोगों को कुछ इस तरह से interface देखने को मिल जाएगा और यहाँ पर आप लोगों को आवेदन पर पत्र में सभी option मिल जाएंगे जैसे कि जाती प्रमार पत्र आय आधार कार्ट से EKYC करना mandatory कर दिया गया है अब आप लोगों को यहाँ पर अपने आधार कार्ट से EKYC को complete करना पड़ेगा जिसमें कि आपको यहाँ पर सबसे पहले उस व्यक्ति का आधार नंबर एंटर करना है जिस भी व्यक्ति का आप लोग certificate apply कर रहे है capture code दिखाई दे आपको यहाँ पर फिल करना है और सब्मिट वाले option पर एक बार किलिक कर देना है और जैसे ही किलिक करेंगे यहाँ पर आपके सामने पूरा फॉर्म आ जाएगा अगर आप निवास प्रमाड़ पत्र का फॉर्म आ जाएगा ऐसे ही आप लोग अगर आई प्रमाड़ पत्र या फिर जाती प्रमाड़ पत्र के लिए अपलाई करेंगे तो उसका पूरा फॉर्म यहाँ पर आ जाएगा अब आपका जो नाम है वो नाम आपका यहाँ पर आउटोमेटिक ही आपके आधार कार्ड से ले लिए जाएगी अप कुछ अधर इंफोर्मेशन है वो आपको फ इस थान फिल कर देना है इसके बाद यहाँ पर आपको अपने पता को फिल करना है जिसमी की मकान नंबर मुहला या फिर पोस्ट का नाम फिल करना है डिश्टिक आपका पहले से ही सिलेक्ट रहेगा इस लिश्ट में से आपको अपनी तहसील का नाम सिलेक्ट कर लेना है और यहां पर आपसे पूंचा जा रहा है प्रमाड पत्र बनवाने की आप शक्ता यानि की आप लोग इस प्रमाड पत्र को क्यों बनवा रहे तो वो आपको यहां पर टाइप कर देना है जैसे की स्कोलर सिप के लिए बनवा रहे है या फिर रासन कार्ट के लिए बनवा रहे है के लिए जो भी रीजन है आपको यहां पर सिलेक्ट कर लेना है इसके बाद यहां पर आपसे पूंचा जा रहा है क्या इससे पहले आपको प्रमाड पत्र जारी हुआ है या फिर नहीं अगर आपके पास में प्रमाड पत्र है तो ही आपको हां करना है नहीं तो आपको नहीं कार्ट से ही ले ली जाएगी यह आपको फिल करने की आपशक्ता नहीं पड़ेगी इसके बाद यहां पर आपको कुछ डोकुमेंट्स को अपलोट करना है जो कि मैं आपको वीडियो के स्टार्टिंग में ही बता चुका हूँ और आप लोगों को किस प्रकाश से उसे फिल करना है तो अभी आप लोग देख सकते हो इस्क्रीन पर ये है हमारा स्वय प्रिमारित घोशना पत्र और इसका जो डारेक्ट लिंक है डाउनलोड करने का बहुमें वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगा सबसे पहले आपको बहां से डाउनलोड करना है इसके बाद आपको इसका एक प्रिंट आउट निकल बा लेना है यहाँ पर आप लोगों को आवेदक का नाम फिल करना है इसके बाद यहाँ पर आप लोगों को पिता का नाम फिल करना है यहाँ पर आपको उम्र को फिल करना है उम्र या फिर बर्स एक ही जगह आप लोगों को फिल करना है इसके बाद आपका जो बेपसाय है वो आपको फिल करना है और यहाँ पर आप लोगों को अपने complete address को fill कर देना है address में आप लोगों को gram पंचायत, post office, तहसेल और district का नाम fill करना है यहाँ पर आपको इस्थान का नाम fill करना है जिसमें कि आप अपने गाउं, तहसेल या फिर district का नाम भी डाल सकते हैं जिस भी दिन आप लोग form को apply कर रहें, वो date यहाँ पर आपको fill करनी है इसके बाद यहाँ पर आपको आवेदक का नाम डालना है और यहाँ पर आपको आवेदक के हक्ष्थाचर करवा लेने है तो इस तरह से यह form आप लोगों को भरना है और इसके बाद आपको इसका एक photo खींच लेना है इसके बाद आप लोगों को इसका जो size है भे 100 kb में कर लेना है अगर आपको size कम करना नहीं आता तो उससे related भी मैंने एक video बना दी है उसका भी link मैं आपको इस video के description box में दे दूँगा और इसके बाद आप लोगों को इसे upload करना है हम दोबारा से यहाँ पर इसी portal पर आ चुके हैं यहाँ पर आप लोगों को चुने वाले option पर click करना है सबसे पहले photo को select करेंगे और photo को select करने के बाद में यहाँ पर choose file वाले option पर click करेंगे किलिक करने के बाद में जहां कहीं पर भी आपका फोटो है उसे सिलेक्ट कर लेंगे और इसके बाद ओपिन वाले उप्शन पर किलिक कर देंगे यहां पर आप लोगों को अपलोड वाले उप्शन पर एक बार किलिक कर देना है जैसे ही upload वाले option पर click करेंगे यहाँ पर आपका photo upload हो चुका इसी तरह से आपको स्वप्रमारित घोष्टा पत्र select करेंगे और upload कर देंगे और आधार card को upload करने के लिए आपको अन्य वाले option पर एक बार click कर देना है click करने के बाद में यहाँ पर आपको दो document हैं यह आपको upload नहीं करने है रासन काड या फिर butter card इन्हें आप लोगों को ऐसे ही छोड़ देना है और आप चाहें तो यहाँ पर अपने आधार card वाले photo को ही upload कर सकते हैं इस condition में आप लोगों को अलग से photo को भी upload करने के आपशकता नहीं पड़ेगी सबी कुछ information को fill करने के बाद में दर्ज करें वाले option पर एक बार click कर देना है और जैसे ही click करेंगे यहाँ पर आपके पूरे form का जो preview है print out वो आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा आप चाहें तो इसका एक print out भी यहीं से निकाल सकते हैं इसके बाद यहाँ पर आपको कुछ नीचे की साइड में आ जाना है और इसके बाद यहाँ पर आपको एक option देखने को मिल जाएगा सेबा सुल्क भुकतान करने के लिए यहाँ click करें जैसे कि मैंने आपको पहले ही बताया है यहाँ पर आपको 15 रुपे का online ही payment complete करना है तो आपको इसी वाले option पर एक बार click कर देना है आपका जो application number है वो यहाँ पर आ जाएगा submit वाले option पर एक बार click करेंगे और यहाँ पर आपको proceed with payment वाले option पर एक बार click कर देना है जैसे ही click करेंगे आपके सामने payment page कुछ इस तरह से आ जाएगा payment करने की काफी सारे options आएं जैसे की net banking, debit card, QR code और UPI तो हम यहाँ पर QR code के मादधिम से payment करेंगे हमने QR select कर लिया इसके बाद यहाँ पर भीम UPI को select कर लेंगे और यहाँ पर make payment 15 रुपए वाले option पर एक बार click कर देना है इसके बाद एक QR code आपके सामने आ जाएगा इसी QR code पर आप लोगों को 15 रुपए की online payment को complete कर देना है payment हमारा complete हो चुका लेकिन अगर आपको कुछ इस तरह से error page देखने को मिल जाए तो आपको घबरानी की कोई भी आपशक्ता नहीं है आपको दोबारा से यहाँ पर main menu पर आ जाना है और इसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको एक option देखने को मिल जाएगा आवेदन की सूची इस वाले option पर आपको एक बार click करना है click करने के बाद में आपने अभी जो भी आवेदन किया होगा वो आवेदन आपको सबसे उपर ही देखने को मिल जाएगा तो आपको यहाँ पर एक जो application number दिया हुआ है इस application number को यहाँ से copy कर लेना है तो आपको यहाँ पर एक option देखने को मिल जाएगा सेवा, सुल्क, भुगतान इस वाले option पर click करेंगे और आपका जो भी application number है application number को यहाँ पर type करके submit वाले option पर एक बार click कर देना है जैसे ही click करेंगे यहाँ पर आप देख सकते हूँ amount paid लिखके आ चुका है सुरक्षित करेंगे वाले option पर एक बार click कर देना है और जैसे ही click करेंगे यहां पर आप देख सकते हो आप लोगों को एक slip देखने को मिल जाएगी आप लोग चाहों तो इस slip को download भी कर सकते हो या फिर आप इसका print out भी निकाल सकते हो print वाले option पर आपको click करना है अगर आप PDF में save करना चाहते तो save PDF वाले option पर click करके save वाले option पर click कर देंगे आपकी यह जो रसीद है यह आपके mobile phone में या फिर laptop में successfully save हो जाएगी अब दोस्तों आपको करना क्या है यहाँ पर एक option आपको देखने को मिल जाएगा आबेदन की सूची इस वाले option पर आपको एक बार click कर देना है जैसे ही click करेंगे तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो लिखे आ चुका है applied and forwarded to concern officer यानि कि आपने apply भी कर दिया है और आपका जो application है वो concern officer के पास में forward कर दिया गया है अब दोस्तों आपको यहाँ पर कुछ भी नहीं करना है कुछ दिनों तक wait करना है और इसके बाद दोस्तों मातर 7 से 10 दिनों के अंदर ही आपका जो निवास प्रमाड़ पत्र या फिर income certificate है बहे जनरेट होके आ जाएगा आपको download कहां से करना है तो यहाँ पर एक option मिलेगा निस्तारित आवेदन इस वाले option पर क्लिक करेंगे जो भी प्रमाड़ पत्र आपने apply किया है उसी पर आपको क्लिक करना है जैसे कि income certificate के लिए income पर क्लिक करेंगे और कुछ इस तरह हैं से आपके सामने प्रमाड़ पत्र आ जाएगा जिस दिन आपका यह प्रमाड़ पत्र जारी होगा वो डेट आ जाएगी और यहां पर application नंबर वाले option पर क्लिक करेंगे क्लिक करने के बाद में आप देख सकते हूं कुछ इस तरह से आप लोगों का जो certificate है बहें बनके आ जाएगा और यहीं पर आपको print का भी